असलाम अलेकूं वर्हफत अल्लाहिवबरिकात हो आप सब मुझे दुआ में याद रखना इंशालला में हम सब के लिए दुआ करूंगी और ये थे हमारे मकांदार के घर से आए उनको पोत्री हुई सो अंटी आए थे घर पे नेने मैं जब घर पे या शायद बारा साड़े बारा बज रहे थे थोड़ी देर लेड गई ती मैं फिर उसके बाद मैं गई मिलने उनसे यह मैं ब्रेक्वास्ट बनाके इस तमा के लिए चले गई सैटेड़े की दिन था साफिप सोफ्या को लिखे यह चोड़ने जा रहे है जिसमें एक पार भी दला दिये यह गाड़ी जो है ना बोत बेटरल की रही है आप मुझे बीच रस्ते पर रोक दी यहां पर गार्डन है इसा अच्छा मैं एक बच्छे से तो हेल्फ ली इन्गे बहन की पॉलेट से लेकी जा रहे थे उन्हों श एकला प्ला है तो है बुरी तो है व्यां बोद झाला कि बवोची, हम उता है जया रहे है घर से तो हैं लोगो ज्हां गड़ी खा जैघकी ॉवसद हो रहे है कि अपने अंदर थांगे और अथने अंदर की इमानों बढ़ाएगा जितना की इमान हमारा मस्बूत होगा उतनी ही हमारे अंदर ताकत और प्रूवत वढ़ेगी और हादार कसे इसाल दे। एमान की, अखलाब की, आमान की, गिर्दार की, हमारी पहंचान की और फिर जाना है वो ऐसे च़़ए जाएं कि छोड़ कर जाएं तुछ मिछान पर दुनिया में कायम तरकी जाएं कुछ अच्छाई को ख्यान कर जाएं ऐसे रहा करो जमाना मिशादे कि हमारी जबाना विसा दें, आल्लाह तबार को ताला हम तमाम के इस बैठने को भूल फर्माएं, और हमारे अज़त धुद इक इमानी पैदा फर्माएं, और हमारे लोगो तख्मे से जोड़ दें, और हमारे अखलाप को आवाल को दुरूस फर्मादें, आमीन, समीन, भूल ध्रिल्दा है। अच्छ बाजी में ना ताजगी आती है इंशाल्ला इजएटली देख्यों नमास का टाइम हो रहा असर का अधेर हो गई में आये तक पढ़ लेती हूँ ज़दी ज़दी वो देर हो गया आज इंशाल्ला और आज इद लजा के बारे में भी क्लास है मेरे कुराणी क्लास में अलाव अलाव मेरा आज का मतलब साटड़े के दिन ग्लास था तरवेती ग्लास था बहुत अच्छा था माशालला और मैं आए तक सोफिया थोड़ा प्याजर गोश डालके मिटा सालन के रहे के फिर मैं उसको अच्छे से बुनके काली मिट्ची वगएरा दालके मिटा सालन बना दी फिर उसके बाद जो है रात में मैं बहुत दिल बोल रहता था तो बिर्यानी बना दी थोड़े से गोश के साथ बहुत मज़े का बना माशालला इससे पहले रेसिपे शेयर कर रही हूँ ना इसलिए मैं नए कर जूँ अब ये सालन में भी हल्प मिझे सोफिया करें मैं पूरे चीज़ा ग्रैनर में टमाटे, काजू, बादाम, धाइंग साथ मिक्स करके, ग्रैन करके, प्याज भी ग्रैन करके उसके साथ अच्छे से बूले में बलके बूले बहुत अच्छा बना है, माशालला इसलिए उनके गुनाहों की सुबा से जोहर तक मख़विरत कर दी जाती है इसी तरह फिर असर के वक्त, फिर मखरिब के वक्त, फिर एशा के वक्त, गर्ज नमाज के वक्त यही सूरत होती है एशा के बाद लोग सोने में मजबू हो जाते हैं इसके बाद अन्हेरी में बाद लोग बुराईयों, जिनाकारी, बदकारी, चोरी वगेरा की तरफ चल देते हैं बाद लोग भलाईयों, नमाज, वजीफा, जिकर वगेरा की तरफ चलने लगते हैं फाइदा हदीश की किताबों में बहुत कस्रसी मज़़ून आया अपने लुट्वे नमाज की बदावलत गुनाहों को माफ फर्माते हैं नमाज में चुके अस्तखवार कुद मौजूद है, जैसा कि उपर गुजरा है इसलिए सगीरा, कबीरा, हर खिसन के गुनाह इसमें दाखिल हो जाते हैं नमाज से वो पूरे भी जा खिसन को माफ हो जाते हैं हो जाते हैं बशर्ते के दिल से गुनाहों पर नदामत हो खुद हक ताला का इस्जाद है, आगिमस्त्सलाथा अधिस्त्स का इस्जाद है, जब नमाज का वक्त आता है तो एक फरिष्टा एलान करता है कि आई आदम की अवलाद उठो जहन्म की इस आग को जिसे तुमने गुनाहों की बदोलत अपने पूपर जलाना शुरू कर दिया है बुच्छाओ चुनाचे दिनदाद लोग उडते हैं वजु करते हैं जहुर की नमाज पढ़ते हैं जिसकी वज़े से इनके गुनाहों की सुबा से जहुर तक मख़्यूर शुँश्छ इन पांचों नमाजों को इनके वक्त कूप पर अधा करने का इहत्माम करे इसको मैं अपनी जिम्मेद जजा करना स्टार्टिंग में आप से लगाए क्या वो भी नहीं था नहीं पहले लगाए थे वह दिवार में से निकल रहा क्या हमारे घर में जो कुटा आए ना चूप हमारे मकांदार लाकर छोड़ रहे पूरे जाड़ा उकार के फेक दिया हुने अरे वो है ना वो मोतिया लाका है चार लेयर का है अगला दो पर और एक अधर लो आनला घुरुम पहले हो डाव मेरे त्या महत अ यहकित तो इसमरे के फ्लावर में अग और जंगल के सब्छा Hakim इतना प्यारा दिग रहा ना है जाड़ कलर, फ्लावर्स का, यहां देखिया, यह ओरेंज कलर है, और अभी कौना इसना है वह गर, यह रेड, नहीं, पिंक, और यह फ्लावर्स, और यह यल्लो, बसे, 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 मेरी मर्जी में, जैसा चाहूं, मैं वैसा रहती हूं, जैसा चाहूं, मैं वैसा जिन्दगी उजारती हूं, लेकिन हमें अल्ला की मर्जी से जिन्दगी उजारना चाहिए, क्योंकि अल्ला ताला ने हमें जिन्दगी और हयात दी है, बेशक आज का ब्लॉक कैसा था जरूर ब झाल झाल